तर्वाव देखिएगा दर्शन हुआ मतद जानकी जी को अवे एक बार का समय निकल गया दूसरी बार मतद जानकी जी फिद शिव जी की अरादना करने के लिए बेटी और दो हाथ में जल था स्त्रावन का महीना ज्यात नहीं रे पाया और मा जल को समर्पित करतर शंकर भगवान को उठातर विसर्जन के लेकर जाने लगी पर वो शिवलिक जो पार्टियू बना हुआ था वो माता सही निकल जी ताल में मिर्ट जगह पर शिटेश्वर महत्य उट उस उस गाओं का नाम सीटाबनी है गाओं का नाम याद रखेसे ता बणि कभी मोका लगे और आप लोग ने निटाल ज्यादा रहते हैं तो दिन दिन में अगर कई काड़ी से लोग दर्शन करके बपी सजाते हैं रातरी को कोई रुखता ने सिता बनी जहां सितेश्वर महादेव विराज अब जानकी जी ने पार्थी शिवलिंग को उठाया बिसर्जन करने जा रही है पर वो शिवलिंग हिला नहीं है वो शिवलिंग उठाने लवकुष ने कहा मा आपसे शंकर जी नहीं उठाया है आपी ने तो मिट्टी का शिवलिंग बनाया है पार्थी शिवलिंग का निर्मान आपने कर और आपसे नहीं उठाया है मा लाव हम उठाते हैं लब ने शंकर वगवान को उठाने का पूरा प्रयास कर जो राम जी से युद्ध कर लेते हैं जो लच्छमन जी को मुर्चित कर देते हैं जो शत्रुगहन और भरत को पचाड देते हैं वो लब और कुछ शिबलिंग को नहीं हिला पादे तब ही देवरीशी नारत का वहां अगमन और देवरीशी नारत ने आकर कहा मा आपके पुत्र शिबलिंग को नहीं हिला सकते मा यह शिबलिंग में भी नहीं हिला सकता क्योंकि स्रावन महिने में आपने जो कावड का जल समर्पित करा है यह जल एक एसाद जल है कि हमारे जीवन के कई लक्ष को एक दड़ी पक्का और निश्यत कर देता है और अटल कर देता है यह हिल नहीं सकता एक बहन ने पूछा कि गुरुजी मानलो कि हमारा मन करें और हम कावड का जल चड़ाएं हमारे मंदिर में हमारे पास में जो मंदिर है उसमें हमें कावड का जल चड़ाना है तो क्या हम जल पास में से ले सकते क्यों ना लेंगे शुमंदिर में पहुच कर जल समर्पित कर सकते यह उसकी उदारता है जो आपके मन में भाव प्रगट हुआ यह उसकी उदारता है दो बच्चे उसके पिता नहीं है मर चुके है ताप माता का नाम है अम और राधे है यूपी जिला बांदा से आए कहा है अहाथे लई है गुरुदी मेरी तबे ठीक नहीं रहती थी मेरे बच्चों ने टीवी के सामने बेट कर कथा सुनकर बाबा का जल और बेलपत्र लाकर देना चलू करा सारे डॉक्तरों से इलाज करवालिया था आराम नहीं मिला पती नहीं इतना धन भी नहीं कि हम बहुत बड़े बड़े डॉक्तरों को दिखा सकते पर मेरे भोले नातने मेरी जो बड़ी बिमारी थी उसको हर लिया गुरुजी मेरे बच्चों ने टीवी के सामने बेट कर कहा था जिस दिन हमारी मां अच्छी हो जाएगी ना क्योंकि पापा तो है नहीं मां अच्छी हो जाएगी ना जहां भी कत्था हो रही होगी, जिस दिन ठीक हो जाएगी, उसके ही आठ दिन में हम जहां कत्था हो रही होगी, वहां पहुच जाएंगे, गुर्देव, इतना धन तो नहीं था, क्योंकि डॉक्टर को दिखाने का भी पैसा नहीं था, बाबा ने मिर को जो बड़ी बिमारी ठीक कर दिया, गुर्देव, बच्चों के भाग्ये से मेरे महादेव ने मुझे अच्छा रखा, मेरे बच्चों ने जो भी उनके पास में, उनके पापा ने पहले जो पैसा दिया होगा, गुल्लक में ढाला होगा, वो गुल्लक का फोड़ कर, हम तीनों यहां कथा सुनने के लिए आए हैं, जिसका किराया आगी है, शिवतत्त, एक वारात हिला तो बहन, बहुत बहुत सादू बाता है, आप उसके भावो में आए हो, यह गुल्लक आपके बच्चों ने फोड़ी है, वो जो गुल्लक फोड़ कर देगा ना, उसके आगे कोई गुल्लक नहीं लग आएगी, इतना विश्वास मानने, बेट भी हरार महार, शिवतत्त व इसको कर, नहीं इतना धन, कई लोग कहते हैं, शिवर वाले महराजी ने साब काम विकार करके रखाए, कई लोग कहते हैं, एक बेल पत्री चड़वा देते हैं, मून का दाना चड़वा देते हैं, दातूरा चड़वा देते हैं, ए भाई, अगर कोई पेसे की चीत चड़वाते हैं न, तो ये साधरन से जिनके ये पत्राएं हैं, जिनके पत्र चड़वा देते हैं, वो क्या चड़वा देते हैं, बहुत मेसे जाते हैं, आड़े तेड़े आते हैं, फोन करते हैं लोग, क क्या चड़वार है क्या है पर इतना विश्वास जरूर करता हूं मेरे महादेव पर भरोसा करकर कहूंगा आपने एक बिलपत्री एक दुरुबा एक चावल का दाना या एक मूं भी चड़ाई आए क्यों का दाना भी चड़ाया है ना उसके खाते में लिखा गया है वो धन से नहीं तुमारे भावस से प्रगट होगा है भावस पास में करोडों की संपधा होगी वो तो बहुत चड़ा देंगे साथ पर जिनके पास नहीं है आने पका किराया नहीं है और गुल्लक खोड़कर जो पिता मर गए उस पिता में थोड़ा वो तगर बच्चों को दिया होगा तो फोड़कर अगर यहां कर पहुचा है तो उसका विश्वास लेकर आया है भरोसा लेकर आया है विश्वास पाबा तैसे तोड़ दे जी वो भरोसा कैसे तोड़ दे तो आप्रेशन हुआ उसका आपका कैंसर सई हुआ उस पत्र को जरा पढ़ेंगे तो नीचे एक लाइन उस पत्र में लिखी मेरी बच्चे पुषती है कि मा बड़े-बड़े डॉक्टर ने कह दिया कि मैं मर जाओंगी और आप संकर जी पे लग कर कहती है दाप्टर करें तुम मर जाएगी यह बच्ची जिन जिन्दा नहीं देगी और तू कहती है कि पानी लगाने से में जी जाओंगी मा क्या महादेव सुनते हैं उस पत्र को अगर पढ़ोगे तो आपकी आँख में से आसु बह जाएगा मा अपनी बेटी से कहत है सारी समस्या का हल एक लोग का जल है पचा लेगा हो क्यों नहीं आया है आई हम उसके भरों से ही तो जी रहे हैं हम उसके सारे ही तो जी हो हमारे पास है क्या हम किसको पुकार सकते हैं हम किसको बोल सकते हैं हम किसको कहेंगे कि हमको यह तकलीफ है अगर हम अपनी तकलीफ को दुनिया को बता भी देंगे तो कौन ठीक कर देगा अंत समय प्रभुवान पड़ेगा प्रवच्चन दिया दो निवान पड़ेगा अंत समय वो आ जाता है मा तू कहती है बच जाएंगे वो कहता है मर जाएंगे तो है बेटी कहती है मुझे दिखता अनिये एक आथ से मा अज उन बच्ची को बेलपत्र देकर जो खुशी हम को मिली होगी वो दुनिया की सारी दिवाली आपकी है उसके आगे सारी दिवालियां काली दें अब शब्द का है तो ठीक हो गई ना बहुत है जल मिल गयाना शिव को संकर ने स्विकार कर लिया ना ठीक है उसकी स्विक्रती है हम स्विकार कर लिये अगर पापा ने दिये हुए दन से ये गुल्लक फोड़कर अपनी मा को ठीक करकर अगर यहां तक लेकर आएं तो बाबा भी स्विकार कर लेता है उसको मालूम है इसकी गुल्लक छोटी है पर मेरी गुल्लक छोटी नहीं मैं जब तूँगा तो छप्तर भार कर दे दूँगा यह उसको मालूम है यह उसके ज्ञान में देता है भाई जमीन पे पड़े हुए पत्थर को भी तरास कर हीरा बना देता है मेरा मा देओ को मैं केवल आपका प्रेम और शिव के प्रतिसमर पड़ शिव है लोग करते हैं तुमने महादेव को देखा है हमने का हमें देखने की जरुवती नहीं केवल उसकी एक कृपा सामने दिख जाती है हम समझ जाते हैं कि वह आकर चला गया और देखर चला गया क्या देखें क्या देखें लच्मन जी से पूछा गया तुमने जानकी जी का चेहरा देखा है यह यह स्रंगार देखें लच्छमन जी करते हैं मैंने मा के चरण देखे हैं तो पायल बता सकता हूं कि मेरी मा की है हमसे कोई कहे तुमने संकर को देखा है तुमने महादेव को देखा है हम केवल इतना कह सकते हैं पत्रों में लिखा हुआ एक एक जवाब मेरे महादेव का है तो हमने देखा नहीं, पर पत्त कहते हैं कि वो है, क्या देगा, कितना देगा, मालूम नहीं है, लोग तो केवल विश्वास से आते हैं, भरोसे से आते हैं, दड़ता से आते हैं, पहुच जाते हैं, आत में हैं, अंगारा जो होता है ना लकड़ी का तुकड़ा जो जल जाता है अंगारा जो होता है उससे कोई दोस्ती कर ले उससे कोई पैचान कर ले उसको माता मान ले